दोस्तों, good evening to all of you. My name is Prashant, your G educator. Welcome you all in wifistudy 2.0। तो आज हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं गवर्नमेंट की most important scheme and one of the most successful स्कीमों के बारे में। और ये स्कीम जो होती है ये हमारे एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं और हमारे एग्जामिनेशन में इनसे काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ये वन ऑफ द मोस्ट क्या है, सक्सेसफुल स्कीम है। कैसी स्कीम है? सक्सेसफुल। तो सक्सेसफुल स्कीमों से काफी क्वेश्चन हमें देखने को मिलते हैं और ये हमेशा न्यूज में भी रहती हैं। न्यूज में कैसे कैसे रहती हैं? जब आप देखते हो कि गवर्नमेंट बताती है कि हमने अपनी इन योजनाओं से इतना अचीव कर लिया, या इस योजना से अपने इतने लोगों को जोड़ा, या हमने अपनी इन योजनाओं से इतने लोगों को लाभार्थ प्रोवाइड किया। तो गवर्नमेंट जो भी अपनी अचीवमेंट भी बताती है ना, वो अपनी स्कीमों के थ्रू ही बताती है। और ये one of the most successful scheme है गवर्नमेंट की, जिसने अगर बात करें एक तरीके के रेवोल्यूशन को ला दिया। It is a revolutionary scheme. जैसे कि हमने पता है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना, सब लोगों ने सुना होगा कि प्रधानमंत्री जनधन योजना जो आई थी वो 28 अगस्त नाइन, अ, 2014 में आई थी, 2014 में आई थी। जैसे ही गवर्नमेंट रूल में आई थी तभी वो स्कीम को लॉन्च किया गया था। तो 2014 में जब वो स्कीम आई थी तो वो with in a year he one of the most successful scheme बन गई थी। और वो एक पहला कदम था लोगों को बैंकिंग सर्विसेज से जोड़ने का, लोगों को फाइनेंशियल सर्विसेज से जोड़ने का, लोगों को फाइनेंशियल नॉलेज प्रोवाइड करने का, लोगों को फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोवाइड करने का। तो क्या है, एक सर्वे किया गया था जहाँ पर यह पाया गया था कि इंडिया की 60% जनसंख्या, 60% जो पॉपुलेशन है वो बैंकों से जुड़ी नहीं है। वो अगर बात करें उन्हें वित्तीय सेवाएँ मिल ही नहीं पाती हैं और वो बैंकों में पैसा ही नहीं जमा करते हैं। तो वो क्यों? क्योंकि उन्हें फाइनेंशियल लिटरेसी नहीं होती है, फाइनेंशियल नॉलेज नहीं होती है। और जब आपको फाइनेंशियल नॉलेज होती है, फाइनेंशियल लिटरेसी होती है, तब आप फाइनेंशियली एम्पावर होते हो। तो अगर आपको फाइनेंशियली एम्पावर होना है तो आपको वहाँ पर नॉलेज लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो जब हम नॉलेजेबल होते हैं, जब हमें चीजें पता होती हैं, तब हम वहाँ पर अपने लिए एक सिक्योर फ्यूचर क्रिएट कर रहे होते हैं। सिक्योर फ्यूचर जो है वो नॉलेज में है, वो पर्टिकुलर कोई चीज पाने में नहीं है जितना आपको नॉलेज में है। अगर नॉलेज है तो वहाँ पर आप उस जो भी आप, अ, ड्रीम देख रहे हो, जो भी आप गोल देख रहे हो, वहाँ पर आप आसानी से पहुँच जाते हो। बोलते हैं ना, नॉलेज इज पावर। ओके, तो यहाँ पर हम बात करें, इस नॉलेज को आज हम अनलॉक करते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या हम इससे सीख सकते हैं, जान सकते हैं और क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, बहुत सारे ऐसे पॉइंट हैं जो शायद आपको नहीं भी पता होंगे, वो मैं आपको बताऊँगा। बहुत सारे लोगों ने इस स्कीमों के बारे में सुना होगा, बट कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो शायद आज आपको नहीं पता चले। ओके, तो जब ये स्कीम लॉन्च हुई थी तब यहाँ पर इसका जो इनॉग्रेशन हुआ था वो कोलकाता से हुआ था। यानी पहली बार जब इस स्कीम को लॉन्च किया गया था, इन तीनों स्कीमों को, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और अटल पेंशन योजना, इन तीनों को 9 मई 2015 में कोलकाता से लॉन्च किया गया था।
तो जैसे कि मैंने बताया कि ये तीनों ही रेवोल्यूशनरी स्कीम्स हैं। रेवोल्यूशनरी किस सेंस में? In the sense of financial security. भाई इंसान को लाइफ में सबसे पहले क्या चाहिए? सबसे पहले क्या चाहिए? रोटी, कपड़ा, मकान। ठीक है, ये अगर बात करें बेसिक साइकोलॉजिकल नीड होती है इंसान की। फिर जो दूसरी सबसे बड़ी नीड होती है वो होती है सिक्योरिटी। तो आप रोटी, कपड़ा, मकान तो काम करके कमा लोगे, लेकिन आपको सिक्योरिटी भी तो चाहिए। और जब आप सिक्योर होते हो तब आप और अच्छे से काम करते हो। जब आपको पता चल जाता है कि now you are secure in your life, तो आप वहां पर हंड्रेड परसेंट जो फोकस करते हो वो अपने टारगेट पे करते हो, अपने गोल पे करते हो। तो ये जो रेवोल्यूशनरी स्कीम्स हैं, इसने वो जो सेकंड नंबर की बेसिक नीड होती है, साइकोलॉजिकल जो बेसिक नीड होती है लोगों की, उसे पूरा किया। और वहां पर यहाँ पर एक तरीके का रेवोल्यूशन आया कि जो लोगों को एक सिक्योरिटी का डर रहता था हमेशा, सिक्योरिटी का मतलब किस चीज का डर रहता था? डर रहता था कि कल को हमें कुछ हो ना जाए, अगर कल को हमें कुछ हो गया तो हमारी फैमिली को क्या होगा, या हम बीमार पड़ गए तो हमारी फैमिली का क्या होगा, या अगर हमें बुढ़ापा आ गया तो बुढ़ापे में हमारा सर्वाइवल कैसे होगा। तो ये सारी चीजों, financial security is very much. और जब हम फाइनेंशियल सिक्योर नहीं होते हैं तब हम बहुत ज्यादा डिस्टर्ब होते हैं। तो यहाँ पर वही बात है कि लोगों के जो माइंड का डिस्टर्बेंस है उसे इन योजनाओं ने दूर किया। और ये बहुत ही अगर बात करें ऐसी योजना है जिसने अगर बात करें जन जन को बैंकों से जोड़ा और जन जन को अगर बात करें इसने वो सुविधा प्रोवाइड करी। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इन रेवोल्यूशनरी स्कीम्स के बारे में और समझते हैं कि क्या है इन रेवोल्यूशनरी स्कीम्स में, क्या बेनिफिट है और किसने किस तरीके से इसने हमारी सोसाइटी को चेंज किया, किस तरीके से इसने लोगों को सिक्योरिटी प्रोवाइड करी। और जब लोगों को सिक्योरिटी प्रोवाइड करी तब लोगों ने दिल खोल के अपना काम किया और वहां पर आज और, और, और हेल्दी हैं। ठीक है ना। तो बहुत सारी चिंताएं होती हैं, बहुत सारे डर होते हैं, बहुत सारे फियर्स होते हैं, और वो फियर्स आपके तब खत्म होते हैं जब आपको सिक्योरिटी मिलती है। जब आपको लाइफ में सिक्योरिटी मिलती है तब आप अपने सपने पूरे करते हो। ठीक है ना। बहुत सारे लोग तो सपने नहीं देखते हैं, वो सपने इसलिए नहीं देख पाते हैं क्योंकि वहां पर उनको सिक्योरिटी नहीं मिलती है। ठीक है ना। बहुत सारे लोग अपने सर्वाइवल की नीड को पूरा करने के लिए काम कर रहे होते हैं। ठीक है ना। तो जिन लोगों की जो ये बेसिक नीड पूरी हो जाती है ना सर्वाइवल की, वो फिर ड्रीम देखते हैं। जैसे कि हमारे पेरेंट्स हैं, उन्होंने हमें बहुत सारी चीजें प्रोवाइड करी है, हमें रोटी, कपड़ा, मकान, सिक्योरिटी सब प्रोवाइड किया, तो हम बड़े ड्रीम देख पाते हैं। तो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो जनरली जो पुअर लोग होते हैं वो सिर्फ अपने सर्वाइवल को ही देख रहे होते हैं, वो ड्रीम देख ही नहीं पाते। तो वो भी सपने देखें, वो भी अपने सपने पूरे करें। तो उन पुअर्स लोगों के लिए जनरली ये जो स्कीम्स आई थी वो जनरली जो पुअर लोग हैं या जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लोग हैं उनके लिए इन स्कीम्स को इंट्रोड्यूस किया गया था।
तो आइए देखते हैं कि क्या है इस रेवोल्यूशनरी स्कीमों में। तो let's start our session and first we will begin with our introduction that my name is Prashant Nigam. I am a faculty of general awareness. मुझे 10 प्लस इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है and I am also ex employee of PNB. तो यहाँ पर मैं भर भर के आपको इकोनॉमिक्स, फाइनेंशियल और बैंकिंग की नॉलेज देने वाला हूँ, ठीक है। फिर यहाँ पर अगर हम देखें इंडिया के जो टॉप मोस्ट एडुकेटर्स हैं वो आपको यहाँ पे पढ़ा रहे हैं, इंक्लूडिंग मी। तो यहाँ पर अगर आपको बात करें इंडिया के टॉप एडुकेटर्स से मिल, पढ़ने का मौका मिलता है और आपको यहाँ पर जितने भी जो एडुकेटर्स मिलेंगे वो एक पूरी तरीके से अगर बात करें मतलब आपको सही डायरेक्शन दे रहे होंगे और एनर्जी के साथ पूरी पढ़ा, पढ़ा रहे होंगे, ठीक है। बेस्ट प्लेटफॉर्म है जहाँ पे अगर बात करें 98% जो एस्पिरेंट है उन्होंने ट्रस्ट किया है इस प्लेटफॉर्म पे। बढ़िया है रजनीकांत, बढ़िया है सुमित और जय हो Pramod, good evening, very welcome you all in Unacademy. And यहाँ पर स्ट्रॉन्ग लाइनअप बैचेस भी हैं, तो आप इन स्ट्रॉन्ग लाइनअप बैचेस को ज्वाइन कर सकते हो। आपका डाउट बाय Unacademy एक फैसिलिटी यहाँ पे लॉन्च की गई है कि अगर आप कोई भी सवाल में अटकते हो, फोटो खींचो, प्लेस करो सब्जेक्ट में और उसका आंसर पाओ, ठीक है। बैंक कॉम्बेट होता है हर संडे को। हर संडे को अगर आप इस बैंक कॉम्बेट या किसी भी ssc कॉम्बेट भी होता है, वहां पे यूपीएससी कॉम्बेट भी होता है, किसी भी टेस्ट में अगर आप पार्टिसिपेट करते हो तो 10 बजे ये टेस्ट होता है, वहां पर आप जाइए, आप अच्छा करते हैं तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगी और, और अच्छा करते हो तो बहुत सारे एक्साइटिंग गिफ्ट्स और प्राइजेस मिलते हैं। तो Unacademy में पढ़ने और पढ़ाने का ये बड़ा फायदा है कि आपको प्राइजेस और जो गिफ्ट्स हैं बहुत मिलते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर अगर देखिए बैंक और ssc का एक कॉम्बो पैक आया हुआ है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो ssc बैंक की इकट्ठा तैयारी करना चाहते हैं, तो बच्चों ये आपके लिए बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आपको इंडिया के जो बेस्ट फैकल्टीज हैं वो यहाँ पर पढ़ाएंगे, चाहे वो बैंक के हों चाहे वो ssc के हों। टॉप फैकल्टीज इंडिया के जितने भी जो टॉप फैकल्टीज हैं जिनके बड़े-बड़े नाम है, जो अगर बात करें सालों से पढ़ा रहे हैं और जो आपकी तैयारी के लिए बिल्कुल कमिटेड रहते हैं, कंसिस्टेंट रहते हैं, आप उनसे पढ़ोगे यहाँ पर। और मात्र 7,999 का पैक है। और ये जो 7,999 का जो पैक है ना, ये भी आपको और कम में पड़ जाएगा अगर आप मेरा कोड यूज करोगे। आप मेरा कोड यूज करना, मेरा कोड है PRN10, ठीक है, मेरा कोड है PRN10 और आप इस कोड को यूज करोगे तो आपको 10% का क्या मिलेगा, आपको 10% का क्या मिलेगा, डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। इस कोड को यूज कर लेना, ये Referral Code है मेरा। 2 साल का लोगे तो 9,999 का। तो जनरली अगर बात करें, अगर हम, हम बड़ा मतलब इस तरीके के दो पेपरों की तैयारी कर रहे होते हैं तो हम ऑब्वियसली बात है लॉन्ग टर्म का ही हम कोर्स परचेज करेंगे, जिससे हम उस बैंक का भी syllabus कवर कर सकें और ssc का भी कवर कर सकें। हमें टेस्ट भी लगाने हैं, हमें बहुत सारे जो डाउट्स होते हैं उन्हें भी सॉल्व करना होता है। तो कम से कम आप जब लॉन्ग टर्म का प्लान लोगे ना तो वो आपके लिए बेनिफिशियल होगा।
ओके, और यहाँ पे अगस्त ऑफर के तहत अगर आप कोई भी कोर्स परचेस करते हो तो वहां पर आपको एडिशनल सब्सक्रिप्शन भी मिल रहा है, ठीक है। तो आप ये एडिशनल सब्सक्रिप्शन भी पा सकते हो और अगर आप अगस्त में कोर्स परचेस करते हो टेन परसेंट का डिस्काउंट तो मिल ही जाएगा अगर आप मेरा कोड यूज करोगे PRN10। तो जब भी आप Unacademy से कोई भी कोर्स परचेस करो आप मेरा कोड यूज कर सकते हो PRN10, इस कोड के थ्रू आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। ओके, then यहाँ पर बात करें, यहाँ पर आपको सारी की सारी जब आप कोर्स परचेस करोगे तो डेली लाइव क्लासेस हैं, पूरा स्ट्रक्चर्स कोर्स मिलेगा, लाइव टेस्ट मिलेंगे और अनलिमिटेड एक्सेस है कि कभी भी आप यहाँ पर विजिट कर सकते हो, ठीक है। Then यहाँ पर देखिए टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेंगी, आपको मंथली मंथली यहाँ पर आप बात करें मंथली बेसिस पे आप अपना ईएमआई पे कोर्स परचेस कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो इकट्ठा पेमेंट नहीं कर सकते हैं, जो अगर बात करें पढ़ाई कर रहे हैं और नहीं चाह रहे हैं कि उनके पेरेंट्स, मतलब वही बात है, बहुत सारे बच्चों को एक रहता ना कि हम क्यों पापा मम्मी के ज्यादा पैसे खर्च कराएं, ऑफलाइन में पैसे खर्च करा ही रहे हैं, अब ऑनलाइन में भी अगर हमें ये सारी फैसिलिटी मिल रही है, हम पढ़ना चाह रहे हैं, तो बच्चे अगर बात करें यहाँ पर ये जो ईएमआई वाला ऑप्शन है उसे ऑप्ट कर सकते हैं। और जो बच्चे थोड़ा बहुत एक दो घंटा कहीं पढ़ाते हैं, वहां से जो अपनी इनकम अर्न करते हैं, उस बेसिस पे वो अपनी भी स्टडी कंटिन्यू कर सकते हैं। तो learning is the key of success, तो लर्न करते रहो, इंपॉर्टेंट है। और लर्निंग आपको जब आसान तरीके से मिल रही है तो उसे आपको ऑप्ट करना चाहिए। तो यहाँ पे आप PRN10 का कोड यूज करके टेन परसेंट डिस्काउंट पा सकते हैं। All set, let's crack it. और आज पढ़ने वाले हैं हम रेवोल्यूशनरी स्कीम्स के बारे में, जिसने यहाँ पर कंट्री में जो सिक्योरिटी, जो जनरल जो फाइनेंशियल सिक्योरिटी होती है लोगों की, उसकी जो चिंताएं हैं उसे दूर कर दिया। हमारी फाइनेंशियल सिक्योरिटीज को इन स्कीमों ने दूर कर दिया। तो जनरली अगर बात करें, जो जनरली अगर हम देखें जो पढ़े लिखे होते हैं, जो जिनके पास जॉब होती है, जो एक, एक अगर बात करें, एक हम बात करें एक स्टेबल जॉब कर रहे होते हैं, तो उनके लिए तो बहुत सारी गवर्नमेंट वैसी फैसिलिटी देता है, उन्हें नॉलेज भी होती है। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बिलो पॉवर्टी लाइन में हैं, जो पुअर पीपल हैं, जो सिर्फ सर्वाइवल ही अपना कर रहे होते हैं, उन्हें नॉलेज नहीं होती है, उन्हें नहीं पता होता है कि सर्वाइवल के अलावा भी और भी वो बहुत कुछ कर सकते हैं। जैसे कि बोलते हैं ना कि हमें अपने पोटेंशियल्स को एक्सप्लोर करना चाहिए, तो वो अपने पोटेंशियल्स को एक्सप्लोर नहीं कर पाते हैं और वो सर्वाइवल में ही अपना जीवन काट देते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखिए, ये जो स्कीम एक लॉन्च की गई थी, ये जो Jan Dhan like launch of insurance pension scheme, ये लॉन्च की गई थी और ये बड़े लेवल पे लॉन्च की गई थी। और ये जो लॉन्च की गई थी नौ मई को की गई थी। ये एक आर्टिकल है जब ये स्कीम लॉन्च हुई थी और बड़े जोर शोर से इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। और ये जैसे कि मैंने बोला है कि रेवोल्यूशनरी स्कीम्स है, तो ये कंट्री में रेवोल्यूशंस लेके आई थी फाइनेंशियल सिक्योरिटी का। तो ये देखो नौ मई को ये स्कीम लॉन्च हुई थी, कहां पर हुई थी? कलकत्ता में हुई थी, ठीक है ना। तो पेपर में क्वेश्चन आता है कि ये जो भी स्कीमें हैं और ये जो जितनी भी स्कीमें हैं ना, ये तीनों एक साथ लॉन्च हुई थी। ये जो स्कीम्स हैं ये तीनों एक साथ लॉन्च हुई थी। तो पेपर में भी क्वेश्चन आता है कि ये स्कीमें कब लॉन्च हुई थी। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और अटल पेंशन योजना।
तो ये तीनों ही स्कीमें आपको फाइनेंशियली सिक्योर करती हैं और ये तीनों ही स्कीमें एक साथ नौ मई, 9 मई 2015 में कोलकाता में लॉन्च की गई थी। कहाँ पे लॉन्च की गई थी? कोलकाता में। तो इसे अच्छे से नोट डाउन कर लेना इस डेट को। और फिर पूरे देश में, पूरे देश में ऑल ओवर इंडिया में इस स्कीम को जो लागू किया गया था, ऑल ओवर इंडिया में जो इस स्कीम को लागू किया गया था वो किया गया था आपका 1 जून 2015 को। 1 जून 2015 को ऑल ओवर इंडिया में इन स्कीमों को लॉन्च किया गया था। तो देखते हैं एक एक करके इन स्कीम्स के बारे में और जानते हैं कि क्या हमें फाइनेंशियल सिक्योरिटी मिलती है अगर हम इन स्कीमों के साथ जुड़ते हैं। तो देखते हैं इन सिक्योरिटीज वाली स्कीमों के बारे में और समझते हैं। तो पहले देखते हैं, पहली स्कीम है आपकी प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। अब इस स्कीम के तहत क्या है, देखो ये एक स्कीम कैसी है, बीमा स्कीम है। कैसी स्कीम है? बीमा स्कीम है। तो यहाँ पर क्या होता है, आपका बीमा होता है। क्या होता है कि हमें नहीं पता है कि कल क्या हो जाए, हमें नहीं पता है कि पेंडेमिक की वजह से कल क्या हो सकता है, हमें कब कोरोना लग जाए, या हमें अगर देखें कि हम कौन से सर्कमस्टेंसेस फेस कर सकते हैं नेचुरल डिजास्टर्स के या वॉर के, या किसी भी तरीके की अनसर्टेनिटी किसी के साथ भी हो सकती है। किसी भी तरीके की जो अनसर्टेनिटी है वो किसी के साथ भी हो सकती है। तो अब ये जो अनसर्टेनिटी है वो हमारे हाथ में नहीं है। बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो हमारे हाथ में नहीं होती हैं, लाइक फ्यूचर या उसकी जो अनसर्टेनिटी है वो हमारे हाथ में नहीं है, लेकिन हमारे हाथ में जो है वो प्रेजेंट है, हमारे हाथ में जो है वो नॉलेज है। तो हम उस प्रेजेंट में उस नॉलेज का सही तरीके से उपयोग करके वहां पर हम जो, अ, जो हमारे गोल्स हैं उन्हें पूरा, पूरा कर सकते हैं। तो क्या है कि ये एक life insurance scheme government of India ने लॉन्च की थी और इस स्कीम के तहत क्या हुआ, इस स्कीम के तहत एक तरीके का, अ, हम बोल सकते हैं कि लोगों को क्या मिला, एक अपॉर्चुनिटी मिली कि वो अपने आप को फाइनेंशियली सिक्योर कर सकते हैं। कैसे? देखो मैंने बताया कि जो ये लाइफ इंश्योरेंस स्कीम है, लाइफ इंश्योरेंस स्कीम में क्या होता है कि अगर आपकी सडनली डेथ हो जाती है, अगर आपकी सडनली डेथ हो जाती है किसी भी कारण की वजह से, तो आपकी जो फैमिली है उसे वहां पर फाइनेंशियल जो स-, फाइनेंशियल जो हेल्प है वो, वो मिल जाती है। देखो यही चीज तो है, डर किस बात का है? डर इसी बात का है कि अगर कल को हमारे साथ कुछ हो गया तो हमारी फैमिली का क्या होगा। एक ये डर सबके दिमाग में रहता है कि मेरी, मेरी जो फैमिली है, मेरे फादर हैं, मदर हैं, वो बूढ़े हो रहे हैं, या मेरी जो सिस्टर है उसकी अगर बात करें अभी पढ़ाई चल रही है, तो बहुत सारे लोगों के जो मन में चिंता रहती है वो अपनी फैमिली को लेकर ही रहती हैं। और ये एक चीज मैं बताऊं, हम जो ये कमा भी रहे होते हैं, जो इतनी मेहनत भी कर रहे होते हैं ना, वो अपनी फैमिली के लिए ही कर रहे होते हैं। आपने देखा होगा या कभी आपने कमाया होगा अगर पैसा किसी भी तरीके से, चाहे पढ़ा के या मान लो कहीं काम करके, तो आपने देखा होगा उस पैसे का आपने 80% अपने घर वालों पर ही खर्च किया होगा।
तो जनरली अगर हम देखें तो लोग अपने घर वालों के लिए ही सारा काम कर रहे होते हैं, वो कितना भी कमा रहे होते हैं, वो अपने घर वालों के फेसेस पे हैप्पीनेस देखने के लिए, यानी उन्हें सिक्योर देखने के लिए, उन्हें खुश देखने के लिए वो वो पैसा खर्च कर रहे होते हैं। तो फिर एक यही पॉइंट आता है कि अगर हमारे साथ कुछ हो गया तो वो जो उन्हें हमने फाइनेंशियल सिक्योरिटी दे रखी है, या उनके चेहरे पे वो खुशी है, या वो जो एक तरीके से चिंता मुक्त है हमारे कमाने की वजह से, तो वो चिंता मुक्त रहें। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि लोग क्या करते हैं, अपना लाइफ इंश्योरेंस करा लेते हैं। लोग लाइफ इंश्योरेंस इसलिए कराते हैं कि अगर हमें कुछ हो गया तो हमारी फैमिली को वो जो फाइनेंशियल हेल्प है वो मिल जाएगी बीमा कंपनी से। लेकिन जो पुअर पर्सन हैं या जो गरीब लोग हैं वो इस तरीके के लाइफ इंश्योरेंस नहीं कराते थे, क्योंकि लाइफ इंश्योरेंस जब आप कराते हो तो आपको एक प्रीमियम पे करना पड़ता है। आपको क्या पे करना पड़ता है? प्रीमियम पे करना पड़ता है। और ये जनरली जो प्रीमियम वाला काम होता है ना, प्रीमियम पे करने का, ये आपका अगर हम देखें तो जो जनरली जो middle level income group person होते हैं ना, वो भी अवॉइड करते हैं, यार कौन प्रीमियम पे करेगा। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो प्रीमियम पे करने को अवॉइड करते हैं, सोचते हैं कि यार हम प्रीमियम पे करते जा रहे हैं और अगर हमें कुछ नहीं हुआ तो, भाई अगर कुछ नहीं हुआ तो अच्छी बात है, लेकिन अगर कुछ हो गया तो, तो वहां पे अगर बात करें आप उस अनसर्टेनिटी को क्या कर सकते हैं, सिक्योर कर सकते हो, अपने लिए नहीं तो अपनी फैमिली के लिए। आपके, आप जो कमा रहे होते हो तो ऑब्वियस सी बात अपनी फैमिली के चेहरे पे खुशी लाने के लिए कर रहे होते हो, या उसे उन्हें फाइनेंशियल सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए सारी चीजें कर रहे होते हो। लेकिन वही बात है कि अगर आप नहीं हुए तो आपकी फैमिली को फाइनेंशियल सिक्योरिटी कैसे मिलेगी? तो जब आप प्रीमियम पे करोगे तब वो फाइनेंशियल सिक्योरिटी आपकी फैमिली को मिलेगी। तो यहाँ पर अगर बात करें जनरली जो पुअर पर्सन हैं या जो बिलो पॉवर्टी लाइंस के पर्सन हैं, उनके लिए ये स्कीम लॉन्च की गई थी, लाइफ इंश्योरेंस स्कीम, कि अगर उन्हें कुछ हो जाता है तो वहां पर उनकी फैमिली को 2 लाख रुपए का क्या मिलेगा, लाइफ इंश्योरेंस मिलेगा। 2 लाख का लाइफ इंश्योरेंस मिलेगा। और ये लाइफ इंश्योरेंस के लिए, इस लाइफ इंश्योरेंस के लिए उन लोगों को प्रीमियम जो पे करना पड़ेगा वो मात्र 330 रुपए पर एनम करना पड़ेगा। कितना? मात्र 330 रुपए पर एनम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर देखें तो पहला जो क्वेश्चन बनता है इससे वो यही बनता है कि प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना में कौन सा इंश्योरेंस है? तो प्रधानमंत्री जीवन योजना में जो इंश्योरेंस है वो आपका लाइफ इंश्योरेंस है दोस्तों। तो यहाँ पे ध्यान रखना, दो तरीके की इंश्योरेंस स्कीमें हैं यहाँ पर, एक है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना और एक है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। दोनों ही इंश्योरेंस स्कीम है और दोनों में जो अंतर है वो यही है कि ये जो स्कीम है, it this scheme is related to life insurance and Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana scheme is related to your accidental insurance. तो यहाँ पर ये अंतर है। तो पहली बात कि ये जो इंश्योरेंस है ये कौन सा इंश्योरेंस होता है, ये लाइफ इंश्योरेंस होता है। इसमें कितने का कवरेज दिया जाता है सर? इसमें सर आपको 2 लाख का कवरेज दिया जाता है। कितने का? 2 लाख का, ठीक है। तो जनरली अगर देखिए जो बिलो पॉवर्टी लाइन के लोग हैं या जो गरीब लोग हैं उनके लिए 2 लाख रुपए बहुत होते हैं, बहुत होते हैं 2 लाख रुपए। और ये जो अमाउंट होती है ये उनकी बहुत हेल्प करती है जब उनके जो, जो फैमिली मेंबर, मेंबर की अगर किसी भी कारण डेथ हो जाती है तो ये 2 लाख रुपए उनकी फैमिली को मिल जाते हैं और ये 2 लाख रुपए काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं उनकी लाइफ में। और इस, इस कवरेज के लिए, इस इंश्योरेंस के लिए आपको 330 रुपए पर एनम, मात्र हम बोल सकते हैं एक तरीके से 1 रुपए एक दिन का आपको पे करना है। तो 330 रुपए पर एनम आपको पे करना है। ये आप 1 रुपए एक दिन का नहीं कटता है, ये आपका इकट्ठा 330 रुपए कटता है। आपका ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, आपके अकाउंट से डेबिट हो जाता है 330 रुपए और 330 रुपए आपका सालाना कटता है और वहां पर आपको 2 लाख का कवरेज मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये जो है ये 18 से 50 साल के लोग, 18 टू 50 इयर्स के लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, एंटर कर सकते हैं। अब मान लो हम स्टूडेंट हैं तो हम भी ये करा सकते हैं। 330 रुपए सालाना है, कोई बहुत बड़ी रकम नहीं है। आप 330 रुपए सालाना करा दोगे तो आप अपनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या कर रहे हो, फुलफिल कर रहे हो, ठीक है ना, अपनी फैमिली के, फैमिली के लिए। और 18 से 50 साल के लोग इसमें एंटर हो सकते हैं। Life insurance amount for your family after you, तो ये जो लाइफ इंश्योरेंस की अमाउंट होती है ये आपकी फैमिली के लिए होती है। तो ये जो है स्कीम है वो 1 जून को लागू हुई थी, तो 1 जून से 31 मई का इसका सर्कल चलता है। और क्या इसमें इंफॉर्मेशन है जो हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो मैं यहाँ पे आपको बुलेट पॉइंट बता देता हूँ, की पॉइंट बता देता हूँ। पहला पॉइंट जो पेपर में बनता है कि जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना वो लॉन्च कब हुई, तो लॉन्च मैंने बता दिया कि 1 जून 2015 को हुई थी ऑल ओवर इंडिया में, और 9 मई 2015 में कोलकाता में हुई थी। तो पहले कोलकाता में हुई थी, फिर बाद में ऑल ओवर द इंडिया में इस स्कीम को इंट्रोड्यूस किया गया, इन तीनों स्कीमों को इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। फिर दूसरा पॉइंट ये बनेगा प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना में कि इसमें कितने एज ग्रुप के लोग एंटर हो सकते हैं, यानी कितने एज तक लोग इसमें यहाँ पर एंटर होके अपना बीमा करा सकते हैं। तो 18 से 50, 18 से 50 साल के लोग इसमें एंटर होके अपना बीमा करा सकते हैं, ठीक है। आपका बैंक अकाउंट होना कंपलसरी है, आपका बैंक अकाउंट होना कंपलसरी है। आप अपने बैंक अकाउंट में जाके इस बीमे, बीमे को कराते हो और वहां पर क्या होता है, आपके बैंक अकाउंट से ही ऑटोमेटिकली क्या होता है, 330 रुपए हर साल कटने लगता है, ठीक है। People who join the scheme before completing 50 years, अब ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट बिल्कुल ही अगर बात करें ध्यान से पढ़ने वाला है। People who join the scheme before completing 50 year can however continue to have the risk of life cover up to the age of 55 year subject to payment of premium. तो यानी ये, ये कह रहा है कि अगर मान लो आपने 50 साल से पहले इसमें एंटर किया, यानी वही बताया 18 से 50 में आप जब इसमें एंटर करते हो तो आपको जो इसका कवरेज मिलता है वो 55 साल तक मिलता है। कब तक मिलता है? 55 साल तक, ठीक है। यानी मान लो अगर आपकी 50 में डेथ नहीं हुई और आपको वहां पर बच गए कि भाई चलो 50 तक तो हमें कुछ हुआ नहीं, अब तो वहां पर अगर हम देखें तो आप इसे कंटिन्यू कर सकते हो, 50 के बाद भी कंटिन्यू कर सकते हो, 50 से लेके 55 तक कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। तो जो लोग 50 से पहले एंटर हो गए होंगे वो ही लोग 50 से 55 कंटिन्यू कर सकते हैं। और आप 50 से जब 55 कंटिन्यू करोगे तब आप, तब भी आपको 330 रुपए देने पड़ेंगे, ठीक है ना। जब आप 50 से ऊपर कंटिन्यू करोगे तब भी आपको 330 रुपए आपको पर एनम देने पड़ेंगे, ठीक है। तो वही बात है कि आप अगर आपको लग रहा है कि मुझे कुछ नहीं हुआ है, मैं 50 का हो गया, मैं बच गया, लेकिन आपको लग रहा है कि आने वाले 4-5 साल में कुछ भी हो सकता है, तो आप यहाँ पर इस स्कीम में फिर से एनरोल हो सकते हो और अपना बीमा करा सकते हो, ठीक है। फिर अगली वही बात है कि 330 रुपए पर एनम इसकी अमाउंट है, तो ये ऑटोमेटिक डेबिट हो जाता है आपके अकाउंट से और ये सालाना है, ठीक है। सालाना आपका 330 रुपए कटता है। तो ये पेपर में क्वेश्चन आता है कि 335 है, 330 है, 344 है, तो 330 है, ठीक है। फिर पेमेंट मोड यही है, the payment of premium will be directly auto debited, यानी आपके अकाउंट से ऑटो डेबिटेड हो जाएगा। क्या शायरी लिखी है, वाह वाह। मंजिलें मिले या ना मिले ये मुकद्दर की बात है, हम कोशिश कोशिश ही ना करें तो ये गलत बात है। वाह वाह वाह, वेरी गुड एबीसीडी, बढ़िया शायरी लिखी है, कमेंट सेक्शन में पढ़िए, मस्त शायरी लिखी है एबीसीडी करके एक पर्सन है उन्होंने। मंजिलें मिले या ना मिले ये मुकद्दर की बात है, हम कोशिश ही ना करें तो ये गलत बात है। कोशिश करना तो बनता है भाई, ठीक है ना। तो बहुत अच्छी बात लिखी है इन्होंने। तो रिस्क कवरेज 2 लाख का है in the case of death of account holder for any reason. तो बस ये पॉइंट आपको सारे पता होने चाहिए। और भी कोई शायर हो तो शायरियां लिखें अपनी लाइफ को लेके, मजा आएगा लाइफ को लेके। देखो यहाँ पर अब अगली जो स्कीम है वो है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। अगली जो स्कीम है आपकी वो है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। अब ये प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा जो योजना है ये पर्टिकुलरली किस पे फोकस करती है? ये जो पर्टिकुलरली फोकस करती है वो दोस्तों आपका एक्सीडेंटल इंश्योरेंस पे फोकस करती है। अगर दुर्घटनावश आपकी डेथ हो जाती है या आपको कुछ हो जाता है तो आपको इसके अंतर्गत कवरेज मिलेगा। देखो लाइफ इंश्योरेंस और एक्सीडेंटल इंश्योरेंस में अंतर होता है। लाइफ इंश्योरेंस में आपकी किसी भी तरीके से डेथ हो सकती है, उसमें एक्सीडेंटल भी इंक्लूडेड होता है कि मान लो एक्सीडेंटल डेथ हो रही है, और आपकी अगर बात करें मान लो कोई नेचुरल तरीके से भी डेथ हो सकती है, किसी बीमारी से भी डेथ हो सकती है। लेकिन प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना जो कवर करता है वो सिर्फ एक्सीडेंटल इंश्योरेंस को कवर करता है कि अगर आपकी एक्सीडेंटल डेथ होगी तो ही आपको ये रुपए मिलेंगे। तो इसमें भी अगर बात करें जो कवरेज है, इसमें भी जो कवरेज है वो आपका कितने का है, 2 लाख का। कितने का कवरेज है, 2 लाख का। तो इस पॉइंट को अच्छे से दिमाग में ध्यान में रखना है कि जीवन ज्योति बीमा में भी कितने का कवरेज है, 2 लाख का। सुरक्षा बीमा योजना में योजना में भी कितने का कवरेज है, 2 लाख का, ठीक है। हाँ, बट यहाँ पर जो प्रीमियम अमाउंट है उसमें बहुत बड़ा अंतर है, इसमें तो बहुत ही बड़ा अंतर है। और ये जो अंतर है वो मात्र अगर हम देखें तो हम बोल सकते हैं महीने का 1 रुपए, वहां पर दिन का 1 रुपए जा रहा था, इसमें महीने का 1 रुपए। आपको मात्र 12 रुपए सालाना देने हैं और 12 रुपए में आप 2 लाख से क्या कर लोगे, अपने आप को सिक्योर कर लोगे, ठीक है ना। दो लाख से दो लाख की जो अमाउंट है वो आपको मिलेगी, आपको तो नहीं मिलेगी लेकिन आपकी जो फैमिली है उन्हें मिल जाएगी। तो वही बात है कि जो हम ये इंश्योरेंस कराते हैं वो अपनी फैमिली के लिए कराते हैं, लेकिन अगर बात करें इसमें आपको भी बेनिफिट मिलेगा। अब आपको कैसे बेनिफिट मिलेगा वो मैं आगे बताता हूँ। तो यहाँ पर अगर हम देखें ये जो स्कीम है वो कितने, इसमें जो एंटर हो सकते हैं वो कितने साल से कितने साल के लोग हो सकते हैं भाइयों, इसमें 18 से 70 साल के लोग एंटर हो सकते हैं, ठीक है। और insurance also cover the permanent disablement due to accident. अब देखो यहाँ पर ये पॉइंट आ गया, मैंने क्या बोला कि अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन ये इंश्योरेंस कराता है और उसकी अगर एक्सीडेंटल डेथ होती है तो उसकी फैमिली को तो मिलेगा ही मिलेगा 2 लाख रुपए। मान लो अगर उसकी एक्सीडेंटल डेथ नहीं होती है और अगर बात करें वो बच जाता है एक्सीडेंट में, और एक्सीडेंट में अगर हम देखें मान लो उसका एक हाथ चला गया, एक आंख चली गई, एक पैर चला गया, तो उसे वहां पर कवरेज मिलेगा। अब पूछोगे सर कितने का कितना अमाउंट का कवरेज मिलेगा? अगर एक आंख चली गई, एक पैर चला गया, एक हाथ चला गया, तो वहां पर दोस्तों पूरे 1 लाख रुपए मिलेंगे, ठीक है ना। अगर आपका के साथ कुछ दुर्घटना होती है और उसमें आपका एक आंख, एक हाथ और एक लात चली जाए तो वहां पे एक लाख, पूरे 1 लाख रुपए मिलेंगे, ठीक है। तो यानी आप जिंदा रहते हुए भी इस बीमे का फायदा उठा सकते हो। अब दूसरी बात, अगर आप चाह रहे हो कि आपको पूरी पूरी अमाउंट मिल जाए 2 लाख रुपए, तो आप क्या करोगे? तो वही बात है कि आपके दोनों पैर चले जाएं या दोनों हाथ चले जाएं या दोनों आंखें चली जाएं, यानी आप, आप मरे नहीं हो एक्सीडेंट से, लेकिन एक्सीडेंट में अगर हम बात करें आपका दोनों पैर चला गया, दोनों हाथ चले गए या दोनों आंख चली गई, ठीक है, तो वहां पे 2 लाख का मिल जाएगा। तो अगर हम बात करें अगर पार्शियली डैमेज होता है, अगर पार्शियली हम बोल, बोल सकते हैं, पार्शियली अगर बात करें डैमेज होता है यानी 1 पार्ट डैमेज होता है तो 1 लाख, और अगर दोनों ही पार्ट डैमेज हो जाते हैं तो 2 लाख, ठीक है ना। और भैया बहुत सारे लोग तो ऐसे होते हैं जो मतलब बिल्कुल ही अ, अब उनकी बात ही नहीं करना है एक तरीके से कि जो लोग अ, क्या करते हैं जानबूझ के कुछ इस तरीके की चीजें करते हैं कि वहां पर उन्हें गवर्नमेंट से इस तरीके से पैसे मिल जाए ना कर, वही तो मतलब वही बात है, बहुत छोटी सोच वाले लोग होते हैं, वो अलग चीज हो गई। तो मेरे ख्याल से ये चीज क्लियर है कि अगर किसी का जेन्युइनली ये चीजें हो रही हैं तो एक तरीके से उसे फाइनेंशियल असिस्टेंस तो मिलेगा, उसे एक राहत तो मिलेगी, एक सिक्योरिटी तो मिलेगी, एक सेंस तो आएगा सिक्योरिटी का कि चलो कुछ तो मिला, अब इस कुछ से मैं कुछ तो कर सकता हूँ। और ऐसे बहुत सारे केसेस हैं, ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जब ये प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में किसी के साथ अगर किसी ने अगर ये करवाया, ये इंश्योरेंस में एनरोल कराया और उसके साथ कोई दुर्घटना हो गई बाय चांस, भाई अनसर्टेनिटी है, life is uncertain, future is uncertain, तो उसका क्या हुआ, अगर एक न्यूज में आया भी था कि एक पर्सन था उसका एक्सीडेंट हो गया था और उसका एक पैर चला गया था, लेकिन तब भी उसने हिम्मत नहीं हारी और गवर्नमेंट ने जो उसकी सहायता करी 1 लाख रुपए से, उसने अपना वहां पर व्यापार खोला और वो वहां पे काम किया। आपने देखा होगा ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनके साथ दुर्घटनावश कुछ हो जाता है, लेकिन तब भी वो हिम्मत नहीं हारते हैं, होप नहीं हारते हैं और लाइफ को पूरी तरीके से जी रहे होते हैं।
बहुत सारे ऐसे डिसेबल्ड पर्सन भी होते हैं जो पूरी तरीके से लाइफ को जी रहे होते हैं। डिसेबल्ड होने के बावजूद भी वो माउंटेन में चढ़ते हैं, वो स्विमिंग करते हैं, वो स्कूबा डाइविंग करते हैं, वो स्काई डाइविंग करते हैं, सब करते हैं, ठीक है। तो ये वही बात है, आपके स्पिरिट के ऊपर है कि आप किस तरीके से जी रहे हो। तो जियो तो दिल खोल के जियो, ठीक है ना, live life like a king, ठीक है, live life like a king style. तो अब इसकी अगर हम बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर जो है आपका 18 से सत्रह, 70 साल तक के लोग एंटर हो सकते हैं। उसमें 18 से 50 तक का था, इसमें 18 से 70 तक साल तक के लोग एंटर हो सकते हैं। मान लो कोई एजेड पर्सन है 55 का, 60 का, और वही बात है कि ये एक बेनिफिट है कि अगर वो भी वो अगर अपने आप को सिक्योर करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। और इसमें जो प्रीमियम है वो कितनी है, 12, ठीक है, इसमें कितनी प्रीमियम है, 12 रुपए। अब अगर बात करें पेमेंट मोड की, तो इसमें ये डायरेक्टली आपके अकाउंट से क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। रिस्क कवरेज जो एक्सीडेंटल डेथ का है या फुल डिसेबिलिटी का, आप देखो यहाँ पे लिखा भी है एक्सीडेंटल डेथ होने पे या फुल डिसेबिलिटी होने में कितना है, 2 लाख रुपए है, और पार्शियल डिसेबिलिटी होने में कितना है, 1 लाख रुपए। तो इस पॉइंट को बहुत अच्छे से दिमाग में रखना है। ये जो पॉइंट है यही पेपर में आपके पूछे जाते हैं, जो मैं यहाँ पे यहाँ कर रहा हूँ, हाईलाइट कर रहा हूँ, ठीक है। और फिर अगर बात करें कौन एलिजिबल है, any person having a bank account and Aadhaar number link to bank account. तो ये दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, बैंक अकाउंट भी होना चाहिए आपका और उस बैंक अकाउंट से आपका आधार नंबर भी क्या होना चाहिए, लिंक्ड होना चाहिए, ठीक है। Can give a simple form to the bank every year before first June in order to join the scheme. तो यहाँ पर ये चीज रहती है और अपना नॉमिनी बना के आप उसे कर सकते हो। तो यहाँ पर एक और शायरी आई है, किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन बांधेगा, अगर बहनें नहीं होगी तो राखी कौन बांधेगा। वाह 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 भाई, बड़े मतलब हैवी ड्राइवर हो, मतलब हैवी शायर हो यार, हैं, मस्त बढ़िया शायरी लिखी है। किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन बांधेगा, अगर बहनें नहीं होंगी तो राखी कौन बांधेगा। मेरी बहनें नहीं हैं और मैं वही बात है इस चीज को मिस करता हूँ कि यार कोई राखी नहीं बांधता है। दूर दराज की कोई बहनें हैं तो वो भेज देती हैं, बट वैसे कभी भी मैंने उस तरीके से सेलिब्रेट नहीं कर पाया मैं। तो जिसकी बहनें नहीं होती हैं वो इस दर्द को जानता है। अब अगला सवाल, अगला आपकी जो अगली जो स्कीम है वो है आपकी अटल पेंशन योजना। तो अटल पेंशन योजना की अगर हम बात करें दोस्तों, अटल पेंशन योजना की अगर हम बात करें तो ये आपके बुढ़ापे को सिक्योर करती है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना फ्यूचर की अनसर्टेनिटी को सिक्योर करती है। लेकिन अगर आपको अपने बुढ़ापे को सिक्योर करना है तो आप अटल पेंशन योजना करा सकते हो। अब मैं फिर से यही बोल रहा हूं कि ये जो तीनों स्कीमें हैं ये poor person, below poverty line, या अगर बात करें जो lower middle level income group person होते हैं या जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जॉब कर रहे होते हैं उनके लिए होते हैं।
अब मान लीजिए जब आपकी जॉब लगेगी, जब आपकी जॉब लगेगी, आप एक ऑर्गेनाइज सेक्टर में जॉब कर रहे होगे, आप पढ़े लिखे हो, आप अच्छी जॉब कर रहे होगे, आपकी अच्छी सैलरी होगी, तो वहां पर आप लोगों के लिए और भी प्लान होते हैं, ठीक है ना। आप 5 लाख का, 10 लाख का, 50 लाख का, 1 करोड़ का तक का बीमा करा सकते हो, ठीक है। और आपके लिए तो पेंशन के लिए भी क्या होता है, आपके लिए पेंशन के लिए भी अलग अकाउंट ओपन होता है, एनपीएस। आप लोगों ने सुना होगा कि जब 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 आपकी जॉब लगेगी ना तो आपका जो अकाउंट खुलता है वो एनपीएस में खुलता है। जनरली अगर हम देखें तो अब गवर्नमेंट जॉब में पेंशन नहीं है, बट जब आपका, जब आपकी जॉब लगती है तो आपका एनपीएस में अकाउंट खुल जाता है। नेशनल पेंशन स्कीम 2004 में से इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है ना, 2004 में से इंट्रोड्यूस किया गया था। तो जनरली जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में जॉब कर रहे होते हैं लोग, वो अपना पेंशन अकाउंट एनपीएस में खुलवा लेते हैं। अब ये जो अटल पेंशन योजना है या सुरक्षा बीमा योजना या जीवन ज्योति योजना है, ये पुअर, लोअर मिडिल या उन लोगों के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे एक तरीके की ऑब्वियस सी बात है कि उन्हें भी सिक्योरिटी मिलती है। हम तो अपने आप को सिक्योर करते ही करते हैं पढ़ लिख के, जॉब पाके और ये सारी चीजों से, तो वो लोग अपनी कैपेबिलिटी पे जो भी काम कर रहे हैं तो उसके बेसिस पे उन्हें भी सिक्योरिटी मिलनी चाहिए, ठीक है। सबकी अपनी अपनी कैपेबिलिटी होती है, सबकी अपनी अपनी सोच होती है, हर कोई अपनी कैपेबिलिटी और सोच के हिसाब से काम कर रहा होता है और हर किसी को यहाँ पर अधिकार है सिक्योरिटी का, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें अटल पेंशन योजना जो है वो आपके ओल्ड एज को सिक्योर करती है। और इसमें क्या होता है, देखो इसमें क्या होता है कि जब आप 60 साल के हो जाते हो तो आपको पेंशन मिलने लगती है। जब आप 60 साल के हो जाते हो तो आपको पेंशन मिलने लगती है। तो अटल पेंशन योजना में अगर आप अपने आप को एनरोल कराते हो तो मान लो अगर आप 18 साल के हो, 18 साल के हो और आप वहां पर क्या चाह रहे हो कि 60 साल के बाद आपको क्या मिले, पेंशन मिले। आप चाह रहे हो कि आफ्टर 60 इयर्स आपको पेंशन मिले। तो वहां पर अगर बात करें, अगर आप 18 साल के हो, आप दो सौ दस रुपए, आप दो सौ रुपए पर मंथ जमा करोगे, अगर आप दो सौ दस रुपए पर मंथ जमा करोगे कब तक, 60 साल तक, ठीक है, अपने 60 साल तक अगर आप दो सौ रुपए पर मंथ जमा करोगे तो 60 साल के बाद आफ्टर 60 इयर्स आपको 5000 रुपए पेंशन मिलेगी। कितनी पेंशन मिलेगी दोस्तों, 5000 रुपए। तो ये जो पेंशन की अमाउंट है ये बहुत है उन लोगों के लिए जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में है, जो बिलो पॉवर्टी लाइन में है, जो गरीबी रेखा में है। ये उनके लिए एक बहुत, एक तरीके से बोल सकते हैं वरदान है, ठीक है। तो वही बात है कि वो बहुत ज्यादा सफर कर रहे होते हैं सोसाइटी के चीजों से या लैक ऑफ नॉलेज से या लैक ऑफ अगर बात करें आ, उनके फाइनेंशियल मैनेजमेंट की वजह से, वो अगर बात करें बहुत ज्यादा बुढ़ापे में बहुत सफर करते हैं। तो जैसे हमारे रिक्शा वाले भैया हो गए या जो मोमोज वाले भैया हो गए या और भी बहुत सारे जो लोग होते हैं, वो इस तरीके के चीजों का चीजें मतलब इसमें एनरोल करके अपने आप को सिक्योर कर सकते हैं।
तो 60 साल तक की अगर हम बात करें तो 60 साल तक अगर कोई पर्सन यहाँ पे ये पैसा जमा करता है तो उसे वहां पर क्या मिलेगी, पांच हजार रुपए पेंशन मिलेगी। कितनी पेंशन मिलेगी, पांच हजार रुपए पेंशन मिलेगी, ठीक है। और यहाँ देखें, ये देखो, ये हर एक एज के लिए अलग अलग अमाउंट है। 18 साल के बंदे के लिए अलग अमाउंट है, ठीक है, 20 साल के लिए अलग अमाउंट है, 25 साल वाले के लिए अलग अमाउंट है, 30 साल वाले के लिए अलग अमाउंट है, 35 साल वाले के लिए अलग अमाउंट है और 40 साल वाले के लिए अलग अमाउंट है। तो वही बात है कि आप जितना देर में इस स्कीम में जुड़ोगे उतना ज्यादा आपको क्या पे, पे करना पड़ेगा, अमाउंट पे करना पड़ेगा, ठीक है। मान लो अगर आप 30 साल में जुड़ते हो तो आपको पाँच सौ कुछ बहत्तर रुपए यहाँ लिखे हैं वो पे करने पड़ेंगे। तो जो भी अमाउंट होगा आपका लास्ट में जो अमाउंट हो जाएगा वो 8.5 लाख हो जाएगा। अगर आप 18 साल से 210 रुपए 60 साल तक जमा कर रहे हो तो आपका जो अमाउंट हो जाएगा कुछ साढ़े आठ लाख रुपए हो जाएगा। कितना हो जाएगा, साढ़े आठ लाख रुपए। और गवर्नमेंट ने ये भी बोला है कि जो भी आप जो भी आप पैसा इसमें जमा कर रहे हो मंथली, इसे गवर्नमेंट क्या करेगी, इसे गवर्नमेंट इन्वेस्ट करेगी। कहाँ क्या करेगी, इन्वेस्ट करेगी। तो आपको पांच हजार सौ रुपए मिलेंगे, ध्यान से सुनना, आपको पांच हजार रुपए तो मिलेंगे ही मिलेंगे। और मान लो गवर्नमेंट ने ये इन्वेस्ट किया है और गवर्नमेंट को मुनाफा हो रहा है, गवर्नमेंट को मुनाफा हो रहा है पांच परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट जो मुनाफा है, गवर्नमेंट आपको मुनाफा भी देगी, ठीक है ना, आपको क्या देगी, बोनस भी बोल सकते देगी। तो ये जो पैसा है वो गवर्नमेंट आपका क्या करेगी, निवेश करेगी, मार्केट में लगाएगी और वहां पे जो भी आपका पैसा जिस रेंज में ग्रो किया होगा, जिस परसेंटेज में ग्रो किया होगा, वो परसेंटेज के साथ आपको ये मिलेगा। यानी साढ़े आठ लाख रुपए तो जमा होंगे होंगे बयालीस साल तक। अगर आप अठारह साल के हो तो आप बयालीस साल तक दो सौ दस रुपए जमा करोगे और साढ़े आठ लाख रुपए टोटल जमा हो जाएंगे। तो साढ़े आठ लाख रुपए जब टोटल जमा हो जाएंगे उसके बेसिस पे आपको पांच हजार रुपए मिलेंगे। और साथ ही साथ, साथ ही साथ ऐसा नहीं है पांच हजार, साथ ही साथ अगर बात करें ये पैसा आपका जो ग्रो हुआ होगा, अब साढ़े आठ लाख रुपए चालीस साल बयालीस साल तक अगर बात करें तो एक तरीके से दो गुना तीन गुना। हाँ दोस्तों, थोड़ी दिक्कत आ गई थी, टेक्निकल दिक्कत, उसके लिए माफी चाहेंगे। और यहाँ पर अगर हम देखें तो फिर से हम अपना जो अ, अटल पेंशन योजना कर रहे थे उसे कंप्लीट कर लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि आपका जो पाँच हजार रुपये जो पेंशन मिलेगी वो तब मिलेगी जब आपके साढ़े आठ लाख रुपए जमा हो जाएंगे। और ये साढ़े आठ लाख रुपए पे आपको क्या मिलेगा, जो इसका जो ब्याज है, जो ये पैसा आपका मार्केट में लगा होगा वो ब्याज का पैसा जो मुनाफा है वो भी आपको मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे मैंने एक चीज और ये बताई थी कि अगर मान लीजिए, मान लीजिए क्या हुआ कि आपकी डेथ हो गई, आपकी डेथ हो गई, आप 50 या 55 में ही चल बसे, तो आपकी वाइफ जो होंगी उन्हें ये पैसा मिल जाएगा, ठीक है। मान लो आपकी वाइफ भी चल बसी, चल बसी तो जो आपके बच्चे होंगे, जो आपके चाइल्ड होंगे, उन चाइल्ड को पूरा का पूरा पैसा मिल जाएगा लमसम के साथ, पूरा जो पैसा बाकी जो रिमेनिंग अमाउंट होगा वो आपके बच्चों को मिल जाएगा। तो ये एक तरीके की सेविंग ही है जो आप अपनी फैमिली के लिए कर रहे हो। तो इसमें अगर बात करें ये पूरा का पूरा पैसा सिक्योर रहेगा। जब आप बूढ़े होगे तो आपको एज अ पेंशन प्रोवाइड करेगा ही करेगा। मान लो अगर आप नहीं रहे, आपके साथ कुछ मतलब अनसर्टेनिटी होती है तो आपकी वाइफ को मिलेगा, अगर मान लो वो भी नहीं रही तो आपके बच्चों को पैसा मिल जाएगा रिमेनिंग। तो एक तरीके से ये आपकी पूरी फैमिली को और आपके बच्चों को पूरी तरीके से सिक्योर करता है, ठीक है। तो यहाँ पर बात करें तो आपका एक साल से लेके सॉरी आपका एक हजार से लेके पांच हजार तक का पेंशन अपना करवा सकते हो। मान लो अगर आपको एक हजार रुपये पेंशन चाहिए तो आप उस हिसाब से प्रीमियम पे करोगे। मान लो किसी को अगर एक हजार रुपये पेंशन चाहिए साठ साल के बाद, तो वो अठारह साल का व्यक्ति साठ रुपए पर महीने करेगा, साठ रुपए पर महीने। तो आप मान लो अभी पच्चीस साल की हो या बीस साल की हो, मान लो बीस साल की हो तो दो सौ पैंतालीस करना पड़ेगा पांच हजार की पेंशन के लिए। मान लो आपको दो हजार पेंशन चाहिए तो दो हजार पेंशन के लिए अलग अमाउंट है, तीन हजार पेंशन के लिए अलग अमाउंट है, चार हजार पेंशन के लिए अलग अमाउंट है। तो आपको ये अमाउंट याद नहीं रखनी है, आपको क्या याद रखना है वो मैं अब आपको अगली स्लाइड में बताता हूँ। तो आपको एग्जामिनेशन के लिए ये याद रखना है कि इसमें कौन लोग एंटर हो सकते हैं, कितने साल तक के लोग एंटर हो सकते हैं। तो अठारह से चालीस साल तक के लोग एंटर हो सकते हैं इसमें। फिर यहाँ पे जो पेंशन की अमाउंट रहेगी वो आपकी एक हजार से लेके पांच हजार रहेगी as per one contribution. Monthly pension amount will vary, monthly pension amount will vary from one thousand to five thousand as per one contribution. Okay, due date of contribution, the due date for monthly contribution will be decided as per the initial date deposit of the amount. तो यहाँ पर अगली ये बात है, ये तो हमने देखी लिया। Payment mode, the payment made method is directly auto debit, आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट हो जाएगा। कंट्रीब्यूशन पीरियड कितना है? मिनिमम बीस साल, मिनिमम बीस साल जमा कर सकते हो और मैक्सिमम बयालीस साल। यानी अगर फॉर एग्जाम्पल अगर आप चालीस साल में एंटर करते हो, अगर आप चालीस साल में एंटर करते हो, अगर आपको पांच हजार रुपए पेंशन चाहिए साठ साल के बाद, तो आपको बीस साल तो कम से कम कंट्रीब्यूशन करना ही करना पड़ेगा और आपको मंथली चौदह सौ चौवन रुपए, चौदह सौ चौवन रुपए कंट्रीब्यूट करने पड़ेंगे बीस साल तक, तब आपको पांच हजार रुपए पेंशन मिलेगी साठ साल के बाद, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तो मिनिमम बीस साल आपको कंट्रीब्यूट करना ही करना पड़ेगा और मैक्सिमम आप बयालीस साल तक कंट्रीब्यूट करते हो। और नॉमिनेशन इज मैंडेटरी है। और ये जो स्कीम है इसे, इसे रेगुलेट कौन करेगा? इस स्कीम को जो रेगुलेट करेगा वो करेगा, it will be administrated by PFRDA, pension fund regulatory and development authority, and PFRDA will originate the account opening from along with the offer account offer document of this scheme.
तो आई होप आप लोगों को ये आज का सेशन पसंद आया होगा। अगर सेशन पसंद आया हो तो प्लीज सेशन को लाइक कर देना, सेशन को शेयर कर देना और मेरे साथ जुड़ना नहीं भूलिएगा। मेरा जो सेशन होता है वो हर, मतलब हर दिन होता है साढ़े सात बजे। कल संडे है तो शायद हम ना रखें, लेकिन मंडे टू सैटरडे मेरा साढ़े सात बजे रोज यहाँ पे सेशन होता है। रोज मैं आपके लिए इकोनॉमिक, फाइनेंस और बैंकिंग के जो कॉन्सेप्ट है वो लेके आता हूँ, जो करंट में चीजें चल रही हैं वो लेके आता हूँ और आपको अपडेट रखता हूँ इकोनॉमी से, ठीक है ना। तो अगर आपको इकोनॉमिक, फाइनेंस और बैंकिंग में अगर बात करें महारत हासिल करनी है या आपको उसकी अवेयरनेस रखनी है, आपको अपने पेपर के लिए अच्छे से तैयारी करनी है इकोनॉमी, फाइनेंस और बैंकिंग की, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। आप मेरे साथ Unacademy की ऐप पे भी जुड़ सकते हो। Unacademy की ऐप पे भी मेरे सेशंस होते हैं। आप Unacademy की ऐप पे जाओ, मैं जो क्लासेस लेता हूँ वो बैंक के सेक्शंस में लेता हूँ। आप वहां पे मुझे सर्च करोगे Prashant Nigam, मैं आ जाऊंगा और आप मुझे वहां फॉलो कर लेना, तो मेरी जो भी क्लासेस होंगी उसकी अपडेट आपको वहां पर मिलती जाएंगी। तो इसी तरीके की एक्साइटिंग क्लासेस के लिए आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो Unacademy के ऐप पे। साथ में हम करंट के क्वेश्चंस भी करते हैं और इकोनॉमी और फाइनेंस के क्वेश्चंस भी करते हैं। तो मिलते हैं हम अपने अगले सेशन में। जाते जाते जरा एक शायरी हो जाए, और शायरी कुछ ये है, अ, यहाँ पर आया है, जरा मैं पढ़ लूँ सही है कि नहीं है। यहाँ बिकता है सब कुछ, जरा संभल कर रहना रहना, लोग हवाओं को भी बेच देते हैं गुब्बारों में डाल के। अच्छा ओके, चलो ठीक है। आई होप आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। सेशन पसंद आया हो तो प्लीज सेशन को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर देना। और इसी तरीके से आ, मुझे मोटिवेट करने के लिए आप अपने आ, मुझे अपना जो सहयोग है वो दे सकते हो लाइक और शेयर के थ्रू, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है ना। तो मिलते हैं हम अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए have a good day, thank you.